नमस्कार, लूज टॉक में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ बॉलीवुड के एक ऐसे एक्टर जिन्होंने जीवन में पहली बार एक सच्चा बयान दिया है। वैसे तो अब तक वो देश के खिलाफ और टुकड़े टुकड़े गैंग के समर्थन में बयान दिया करते थे, लेकिन जब से अफगानिस्तान के ऊपर तालिबान का कब्जा हुआ है, उन्होंने एक ऐसा बयान दे दिया है जिससे पूरे देश में बवाल मचा हुआ है। तो वैसे ही एक्टर का स्वागत करते हैं हम Capital TV में। नासिर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपने ये क्या कर दिया?
देखिए क्या है कि काम वाम तो वैसे ही नहीं है हम लोगों के पास, पैसे भी <laughs> खत्म होते जा रहे हैं और माल फूकने के भी पैसे नहीं है मेरे पास। तो मेरे पास ना तो माल आ रहा है, ना मैं फूक रहा हूँ और ना मैं अपने दोस्तों से बात कर पा रहा हूँ। तो जब आपके पास अपना <laughs> नशे का सामान नहीं होता है तो आदमी फिर बौखलाहट में सच निकलता है उसके मुंह से।
तो आपने ये क्यों कह दिया कि हिंदुस्तान के मुसलमान जो तालिबान के आने पे खुशियां मना रहे हैं वो जाहिल हैं?
मैंने ये कह दिया?
हाँ।
देखिए सर, क्या है मैं आपको बताता हूँ कि बेसिकली अब मैं आपको स्टार्टिंग से शुरू करता हूँ कि हम लोग खुद, मैं, हमारे पूर्वज उधर अफगानिस्तान के हैं।
आप अफगानिस्तान के हैं?
और जी जी जी। और ये जितने भी तालिबानी हैं वैशी गई के, सॉरी पार्डन माय लैंग्वेज, लेकिन इन हराम के बीपों को आपको नेस्तो नाबूद करना चाहिए एकदम। मेरे सब लोगों को इन्होंने सर कत्ल कर दिया और सब चीज़ कर दी और मेरे को अब मौका मिला, मैंने कहा नहीं भाई देखिए देश प्रेम तो हम तो काहे का देश प्रेम करते हैं। मैं हुआ, जावेद साहब हुए, सुअरा स्वरा भास्कर हुई, बरखा छत हुई, ये हमारा अपना गैंग है सर, ये अपना गुड़मुड़ करते रहते हैं हम लोग। और उसी की स्ट्रेटेजी के तहत मैंने ये बोल दिया है कि भाई मैं, मैं इनकी खिलाफत करता हूँ और जो यहाँ के मुसलमान हैं उनसे ये बोलता हूँ कि अगर तुम तालिबान को सपोर्ट करोगे तो मैं तुम्हें बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करूँगा।
लेकिन आपने तो ये कैसी स्ट्रेटजी पे आपने काम कर दी? आपके गैंग के लोग ही आपके खिलाफ चले गए। जावेद अख्तर कुछ और कह रहे हैं, स्वरा भास्कर कुछ और कर रही है, और एक सबा नकवी है, वो नकवी साहब की बेटी, वो पत्रकार है, वो तो कही भाई आप बेकार की बातें इस तरह की, आपको मुंबई में एसी कमरे में बैठ के तालिबान के ऊपर बयान नहीं देना चाहिए।
मेरा मन तो ऐसा करता है कि वो जो सुअर की सबसे गंदी गाली होती है उससे नवाजूं, लेकिन मैं, मेरे हाथ बंद रहे हैं क्योंकि मेरे को कुछ चाहिए होता है थोड़ी थोड़ी देर में ऐसे करके कुछ, लेकिन वो मिल नहीं पा रहा है और इस वजह से ये लोग मेरे पे हावी हो रहे हैं। अब देखिए कि जब तक मैं इंडिया के खिलाफ आग उगलता रहता हूं तब तक ये सब सही रहते हैं, और जब मैं थोड़ी सी लाइन ऑफ एक्शन चेंज करता हूं कि भाई जब तक मेरा माल नहीं आ रहा तब तक मुझे ये सब चीज़ें बोलनी है, तो आप चुप रहें, चुप रहें, चुप रहें। अब देखिए जावेद साहब ने तो औरतों का काम कर लिया, और ऑर्थो सॉरी, वो वो बंदा अपना घुटनों पे तेल लगाता है और कहीं भी चल देता है, लेकिन मेरे पास काम नहीं है। मेरे लड़के को डॉक्टर साहब डिस्कवरी पे बंदर बनाने को राजी नहीं है कोई। और लोगों की देखिए बेटे कहाँ पहुंच रहे हैं। जावेद साहब का खुद का लड़का।
नहीं, मुझे एक बात बताइए कि आपने ये तो ठीक है, आपने कह दिया जो कह दिया तालिबान के बारे में, आपने ये क्यों कह दिया कि भाई कैसा इस्लाम चाहिए, हिंदुस्तान का इस्लाम अलग, तालिबान का इस्लाम अलग, कहीं और का इस्लाम अलग, इससे कई सारे लोग नाराज़ हो गए हैं।
देखिए सर, बात यह है कि इस्लाम कभी भी लोगों को अलग अलग नहीं करता है। ये तो हम जैसे नाशुक्रे लोग हैं जिन्हों जिनकी वजह से ये सब चीज़ें हो रही हैं। अब एक बात बताइए, जो हिंदुस्तान में रह रहा है वो हिंदुस्तानी मुसलमान होगा, जो अफगानिस्तान में रह रहा है तालिबान का हो गया वो वहाँ का मुसलमान वहाँ का मुसलमान कहलाएगा अपने आप को। लेकिन मुझे एक लगा कि नहीं, मैं अपने मुल्क के जितने मुसलमान हैं सबको इकट्ठा कर लूँ, ये और जितने भी दो चार हैं ओवैसी ओवैसी, इन सबको इकट्ठा करने के लिए मैंने ये बात बोल दी कि यहाँ का इस्लाम नहीं सिखाता हिंदुस्तान का कि भाई ऐसी वहशतगरी या वहशतपंथी हो।
नहीं, लेकिन ये तो ये तो मुनव्वर राना गंगा जमनी की बात करते हैं, उन्होंने तो कहा कि भाई तालिबान जो है आज़ादी की लड़ाई लड़ रहा है।
किसी ने मुझे फ़ोन पे पूछा कि तीतर का बाल कहाँ पाया जाता है, मैंने कहा मुनव्वर राणा को तीन बार उठाना और एक तरफ कर देना तो तुम्हें वहाँ बाल ज़रूर मिल जाएगा। एक बात बताएं आप मुझे कि मैं बोल रहा हूं कि भाई अभी मत बोलो, अभी मत बोलो, इस तरीके की बयानबाजी ना करो, अभी हालात नाजुक हैं हम जैसों के। वो तो मोदी है, अगर योगी होता तो अब तक हमारी ऐसी जगह लात पड़ती कि सूजन के अलावा और भी बहुत सारी चीजें आ जाती। इस बंदे की फिल्म आ रही थी, मैं आपको बताऊं कौन सी थी वो, भैंसे जैसा था खुद, हाँ भैंसे की मुस्कान, वो फिल्म बीच में अटक गई। इस वजह से वो पागल सा हुआ घूमता रहता है, क्योंकि उसने बोला कि मैं जब जाऊं तो जाने से पहले कोई ऐसा काम कर जाऊं जिससे मुझे पूरी दुनिया याद रखे। मैंने कहा फिल्म तो तेरी आई नहीं, अब तू इसी तरीके से ये कर, पागलपने कर और ये होता रहेगा तेरे साथ।
और वो बड़े मुसीबत में फंस गए मुनव्वर राना।
अरे मेरे पास भी फ़ोन आया था, मुझे बोल रहे थे कि माल नहीं सही, माल मत दो, कोई बात नहीं, मुझे इस झंझट से बचा लो। जावेद साहब के पास भी फ़ोन आया, मैंने कहा ऐसे पागलपने करते क्यों आप लोग? ये एक्सेप्टेबल नहीं है मुनव्वर राणा, मैं तुम्हें Capital TV के माध्यम से बोल रहा हूं, ये एक्सेप्टेबल नहीं है। अच्छी भली रोजी विद रोटी चल रही है, लेकिन तुम्हारे बाल फिर उठा और तुमने फिर बोल दिया, तो अब अंदर ही मनाओ, तुम अपनी कविताएं लिखो माता जी पे जो लिखते हो लिखो तुम वो।
अब ये बताइए, ये जो आपके एक मित्र हैं जावेद अख्तर,
<laughs> अजी काय के मित्र हैं, उनकी वाइफ मेरी ज़्यादा अच्छी मित्र हैं, अब क्या बताऊं आप।
तो ये उन्होंने एक बयान दिया, उन्होंने कहा कि ये आरएसएस वाले और तालिबान में कोई डिफरेंस नहीं है। आप एग्री करते हैं इस पे?
देखिए सर, मैं सिर्फ एक बात पे करता हूं एग्री के यहाँ का जो इस्लाम है, जो हमारा सो कॉल्ड इस्लाम है, हमने जो बनाया, हम लोगों ने, मैं हो गया, जावेद साहब हो गए, जितने हम जैसे जितने भी जिहादी कहूँगा मैं तो उनको, कुछ चीज़ें एडिट करनी है आप कर लेना, मेरा इस समय पारा इस समय हाई हो चुका है। हाँ, मैं ये कह रहा हूँ कि जो जावेद साहब हैं, एक बात देखिए, आज से पहले उनके मुंह से आपने इस तरीके की कोई शब्द नहीं सुने थे। जब अपने खुद के बेटे पे आई, मतलब खुद के बेटे की फिल्म ओटीपी पे आ रही, मतलब उनका लड़का तूफान ओटीपी पे निकाल रहा है, तो उनको ये समझ में आई कि ये ऐसा बोलूँगा तो लोग मेरी तरफ अट्रैक्ट होंगे ना, काम वाम उनके पास भी नहीं है, सिर्फ एक ही काम रह गया है कि बस अपने बुढ़ापे के लाचार शरीर को अपना घसीटो, इस तरीके की आगबाजी बयानबाजी करो और उसके अलावा चलते रहने दो जो चीज़ें चल रही हैं।
अच्छा ये बताइए, आप ये जो इस्लाम के बारे में आपने जो बातें कही, तालिबान की क्या बातें पसंद नहीं है आपको?
सर वो लोग वैशी हैं, आप फोटो देखिए, मतलब आप बैठे हैं तमीज़ से बैठे हैं, मैं बैठा हूँ तमीज़ से बैठा हूँ, यहाँ पे कट्टे रखे होते हैं, मशीन गने रखी होती हैं, और वो लोग कह रहे हैं कि हमें बताइए कि हम कैसे करेंगे। और उससे भी बड़ी बात जो मुझे दुख देती है, जो मुझे प्रॉब्लम देती है, मतलब साले हमको फ़ोन नहीं कर रहे हैं, ना मुझे ना और किसी, मतलब ओवैसी वगैरह किसी को फ़ोन नहीं कर रहे हैं। फ़ोन करते हैं मिस्टर मोदी को कि भाई हम आपसे हाथ मिलाना चाहते हैं, देश चलता कैसे है वो हमें बताइए। तो फिर कभी कभी लगता है सोते वक्त, देखिए हूरें भी याद आती हैं और अपने की हुई गलतियां भी याद आती हैं कि यार कितना सही कर रहा है ये बंदा, अपने आप को चारों तरफ से प्रोटेक्ट कर रहा है, एक तरफ चाइना, एक तरफ पाकिस्तान, एक तरफ फलाना, एक तरफ धमाका, राफेल ले आया, सब चीज़ ले आया, वैक्सीन बना दी। हमने क्या बनाई है? हम हमारी तो सिर्फ वही इस्लामिक वैक्सीन है जो हम हर एक के अंदर घुसेड़ते रहते हैं, लेकिन वो काम प्रॉपरली नहीं करती। क्यों? क्योंकि या तो वैक्सीन में दिक्कत है या हम लोगों के देने में दिक्कत आ रही है।
आपको मालूम है आपके खिलाफ फतवा निकल सकता है कि भाई आपने इस्लाम के खिलाफ जो है आपने बयानबाजी की है।
मैंने तो सर अपना सब चीज़ पहले के पहले वो कर रखी है।
जब मुझे लगता है, मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए मैंने पहले एक बार बोला था कि मुझे इस मुल्क में डर लगता है, और मुझे इसलिए ही डर लगता है कि मुझे था, मैंने तीन साल का माल इकट्ठा कर रखा था कि कहाँ से आएगा, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से।
क्या सरप्राइज?
अब वो अब जैसे आते ही रुका, अब वो जो मेरी बात है जो मैंने कही थी कि मेरे को डर लगता है, वो इसलिए ही तो लगता है कि वो ख़त्म हुआ और मैं सच बोलना शुरू, इस्लाम के बारे में बोलना शुरू। वो सब चीज़ें जब मैं बोल रहा हूँ तो यहाँ पे फतवा भी जारू, जारी होगा और हो सकता है कि शायद मैं निपट भी जाऊँ। तो मैंने तो अपनी वाइफ को पहले ही बोल दिया, जिनके दांत आगे को हैं, रत्ना पाठक, कि भाई जब तारीफ लेनी होती है मैं उनके आगे कुछ भी बोल देता हूँ, क्योंकि उनके दांत इतने आगे हैं कि वो हर बात पे दांत देती हैं, तो मैं खुश हो जाता हूँ कि <laughs> ये जो है मेरा सही साथ दे रही है। लेकिन उसके बाद, उसके अलावा ना तो कोई मेरा साथ देता है, ना मेरे बच्चों को कोई काम देता है। और जैसे ये आप देखिए, ये अपना क्या क्या बोलते हैं, संजय मिश्रा हो गए, मनोज वाजपेयी हो गए, ये आशुतोष राणा, इन लोगों ने मेरा काम ले लिया। ना मेरे पास काम है ना कुछ है, तो अब मैं क्या करूँगा? मैं यही बोलूँगा कि भाई इस्लाम के बारे में बोलूँगा, हिंदुत्व के बारे में बोलूँगा, आरएसएस के बारे में बोलूँगा, इंडिया के अच्छे बुरे होने के बारे में बोलूँगा, जावेद साहब की वाइफ मतलब जावेद साहब के बारे में बोलूँगा, क्या क्या नहीं बोलूँगा आप बताइए मुझे।
तो इसका मतलब है कि आपके पास काम नहीं है, आप बेरोजगार हैं, इसलिए इस तरह की बातें कर गए।
अब आपने सही जगह नब्ज पकड़ी है डॉक्टर साहब, ये ही तो मुद्दा है भाई। उन्होंने तो बोला कि हम तुम्हारा यही हाल करेंगे, तुम क्या कर लोगे? हमने कहा हम इसी तरीके से आग उगलेंगे, उगलते थे, उगलते हैं और उगलते रहेंगे, और ऐसे ही अल्लाह को प्यारे हो जाएंगे, बहत्तर हूरों के साथ बाकी की जिंदगी बिताएंगे।
तो आप आग उगले, लेकिन अपने आप को उस आग से बचा के रखें, यही हमारी जो एक सलाह होगी आपको। आप हमारे स्टूडियो में आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद,
शुक्रिया हुजूर। मैं ये बोल रहा हूँ कि ये पूरा इंटरव्यू आप रहने दीजिएगा, मैं मान लेकर के फिर आपके पास आऊँगा, फिर तरीके से तमीज़ से आपसे इंटरव्यू करूँगा।
तो वो दूसरी इंटरव्यू जब हम करेंगे फिर उसको अलग से दिखाएंगे।
ठीक है सर, क्या कर सकते हैं।
तो ये थे हमारे साथ विवादित बयान में घिरे हुए नसीरुद्दीन शाह। आप देखते रहिए Capital TV, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।